शहर स्रीनगर में कुछ टेरर इंसिडेंट के जो इंसिडेंट्स थे वो हुए थे जिसमें इंपॉर्टन दो इंसिडेंट्स थे जो की रीजेंटली एक आठ तारीक को ग्रिनेड इटैक हुआ था हबक में और उससे पहले 26 नवंबर को कश्मीर उनिवस्टी के सामने सरसयद गेट के नजदीक जो मार्किट थी वहां पे एक इंसिडेंट हुआ था जिसमें कुछ सिविलियन्स भी जखमी हुए थे श्रीनगर पुलिस की क्यादत में इन केस की तफ्तीश हुई और इसको ये जो केस हैं ये सॉल्व कर लिए गए हैं और इस तफ्तीश के दौरान पां हदर्द बल के रहने वाले हैं और ये रेडी फिरोश है तीसरा नाम में इम्तियाज एहमद ये ये भी हदर्द बल के ही रहने वाले हैं और एक स्पोर्ट शॉप ओन करते हैं उसी इलाके में चौत्धा नाम में साहिल अहमद साहिल फार्ग गूजरी ये प्राइवट में पता लगा कि इन लोगों ने जो हबक का जो इंसिडेंट है एक टू वीलर वहिकल पे आके ये ग्रिनेड लॉब करा और आगे जो तफ्तीश हुई और पूश्टाच के अधार पे आगे कारवाई की गई जिसमें इन्हों ने और दो लोगों के नाम बताए और इस कदर ये इन में से मैं आपको वाज़ कर देता हूं जैसे कुछ जेलेटिन स्टिक्स, कुछ सेकेंडरी एक्स्प्लोजिव्स, डेटोनेटर्स और बॉडी वेस्ट है जिसमें शापनेल्स और बॉल बेरिंग है विद एक्स्प्लोजिव और नाइट्रिक ऐसे टेप रोल्स और कॉइ तो लहाजा इस तफ्तीश के मदद से श्री नेकर पुलिस ने एक जो प्रोस्क्राइब टेरर आउटफिट है उसका एक मॉड्यूल बस्ट किया है इसमें जो बाकी फर्दर इन्वेस्टिकेशन है वो जेरे तफ्तीश है और आगे आने आगे उसमें जो कारवाई होगी वो आप से साजा की जाएगी जहां तक यह हां उनका दो इनिशियल तफ्तीश के हिसाब से इन लोगों का एक मकसद था कि जो जहां उस मार्केट में जो है कुछ दुकाने खुल रही थी और जो नॉर्मल जिन्दी की गुजर बसर हो रही थी तो उसमें खलल वाका डालने का एक कि इनका मकसद था दूसरा जिस हिसाब की रिकावरी एक्सप्लोजिव मैटीरियल है और मिल रहा है तो उससे जाहर है इनके कोई मनसूबे नेक नहीं थे और कोई यह आईडी और टेरर अटेक करने की बड़ी वारदात को अंजाम देने के मनसूबे जाहर होते हैं यह अभी तफ्ती जेरे तफ्तीश है यह केस तो आने वाले दिनों में और जो आमद रफ्त होगी उसको आप से साज़ए यह प्रोस्क्राइब टेरर तंजीम जैसे मोहमत से वाबास्ता है इनिशिल तफ्तीश यह अभी तक की तफ्तीश में दो जो रिसेंट टेरर इंसिट मेरे खेल से वह हमारे उसमें नहीं है वह उनी से आप पूछिए जितना इससे जो मुतलिक है वह हमने आपको बता है